आज हम बात करने वाले एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक पे यानि कि इंड़क्टिव रिजिनिंग और डिड़क्टिव रिजिनिंग पे ये दोनों टॉपिक्स एक्जाम्स के लिहाँ से बहुत ज्यादा इंपोर्टन और इसमें से लास्निंग कोस्टिन आते हैं जो स्टूडिन्स को कंफ्यूज करते हैं कि जनरल टू स्पैस्पिक क्या है आज हम इस रूर को समझेंगे लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं रिजिन प्रिजनिंग ड्राइफ कगया है रिजन से और रिजन होती है वज़ा यечатय वज़ा को जानना रिजनिंग होता है जैसे आप कोई काम करें तो इसको कहते है रिजनिंग जब किसी कॉस्टिन का अनसर फाइन करते हैं तो रिजन ढूनते हैं य RS एक एंपल अगर आपके सामने इसका answer D.I.S. की reason किया है Questions को हम carefully पढ़ते हैं पढ़कर facts ढूनते हैं उनका logic की बेज़ पे उनका relation बनाते हैं और सारे facts का analysis करते हैं इस तरह से हम answer को find out करते हैं Reasoning के अगर definition देखें Reasoning is the process of thinking about things in logical, rational way चीज़ों को logical या rational way में सोचने, समझने के जो process है इसको कहते है reasoning Reasoning हम use क्यों करते हैं इसको हम use करते हैं decision making के लिए problems को solve करने के लिए और चीज़ों को evaluate करने के लिए अब हम बढ़ेंगे types of reasoning Reasoning की main two types हैं First one is inductive reasoning and the second one is deductive reasoning इनको detail में discuss करते हैं actually inductive और deductive reasoning क्या है और साथ ही इनकी examples भी देखेंगे reasoning के इसके लावा भी कुछ types हैं लेकिन वो types इन्हीं दो types से drive की गी है सबसे पहले हम पढ़ते हैं inductive reasoning क्या होता है inductive reasoning को समझने से पहले inductive word का meaning समझना होगा inductive word drive क्या गया है induct से और induct का मतलब होता है to add something यानि कोई नई चीज़ एड़ करना कोई नई चीज़ शामिल करना यह होता है inductive practically अगर देखें तो inductive reasoning को हम daily life में बहुत ज़्यादा use करते हैं inductive reasoning होता है specific to general known to unknown यानि इसमें हम move करते हैं specific से general की दरब यानि हम अपनी daily life में specific instances को देखते हैं specific चीज़ों को understand करते हैं और उन examples यानि इस्टेंसिस की बेसिस पे general conclusion ड्रॉ करते हैं examples से इसको समते हैं common से हमें एक example ले लेते हैं suppose आपके सामने एक apple tree है apple tree के leaves का color अगर देखें तो वह green होगा इस तरह आप mango tree को देखेंगे mango tree का जो leaves होता है उसका color भी green होता है इसके बाद orange tree अगर आप देखें तो उसके leaves का color भी green होगा आपके mind में एक image बैट चाहिए जितने भी trees होते हैं उनका color उनके जो leaves होते हैं उनका color green होता है तब आप इन specific example से induct कर लेंगे कि दुनिया में जितने भी trees होगे उनके leaves का color green होगा यानि आपने specific example से generalize कर लिया तो जब हम particular या specific example से कुछ चीज जनरलाइज करते हैं वो होता है inductive reasoning ज्यादा तर जो research होती हैं वो inductive nature होती हैं means particular चीज़ों पे data collect किया जाता है particular instances पे research किया जाता है और उनको इकठा किया जाता है इसके बाद conclusion को generalize किया जाता है inductive reasoning यूज की जाती है general rule statement जो formula को generate करने के लिए लेकिन inductive reasoning हमेशा true नहीं होती कुछ cases में inductive reasoning में doubt होता है doubt कैसे होता है इसको समझने के लिए अपनी example पे वापस आती है हमने generalize किया कि सारी trees के leaves का color green होता है लेकिन ऐसा नहीं होता हमने सिर्फ दो तिन example से generalize किया कि सारे leaves green होते हैं लेकिन कुछ yellow leaves वाले भी tree होते हैं और भी बहुत से colors होते हैं ऐसे में inductive reasoning से जो concrete draw किया जाएगा वो खलत हो जाएगा इसलिए inductive reasoning से जो formula या rule generate किया जाता है वो 100% true नहीं होता एक और example लेते हैं inductive reasoning की ये कुछ question है आपके सामने mathematics के इन question में अगर देखें तो हर question में एक number even है और एक number odd है फर्स question में अगर देखें तो 1 odd है और 2 even है इन दोनों को add किया तो answer आया 3 और जो answer आया है वो भी odd है सेकिंड question देखें 6 even है और 3 odd है इन दोनों को plus किया तो answer आया 9 9 भी odd number है इसके बाद third example देखें 9 odd है और 2 even है इन दोनों को प्लस किया तो answer आया 11 और 11 भी odd number है इस तरह 4 प्लस 3 में 4 even है और 3 odd है इन दोनों को add किया तो answer आया 7 और 7 भी odd है इन एक्जेंपल से हम एक rule generate कर लेंगे कि जब भी एक even और एक odd number को plus करेंगे तो answer odd number में आएगा जब भी हम even और odd को plus करेंगे तो answer odd number में आएगा यह हमने जब जब आएगा तो inductive reasoning क्यों हम यूज करते हैं जब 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 करना होता है तब हम inductive reasoning यूज करते हैं अब हम परते हैं deductive reasoning क्या होता है deductive reasoning inductive reasoning से totally opposite है deductive reasoning में हम move करते हैं from general to specific from unknown to known inductive reasoning में हमने move क्या था specific से general की तरफ known से unknown की तरफ लेकिन इसमें move करते हैं general to specific unknown to known deductive reasoning में general rule statement यूज फार्मूला हमें already पता होता है बस उसको हम different examples पे specific examples पे हम apply करते हैं deductive world drive कह गया है deduct से deduct का मतलब होता है निकालना यूज ड्राइव करना suppose कोई general statement हमारे पास junk food खाने से से शेहत खराब हो जाती है ये एक general statement है अब इसको use करेंगे specific instance पे यानि जो हम अपनी daily life में experience करते हैं उस पे इस statement को apply करेंगे फर एक्जामपल आईशा junk food खाती है इसलिए आईशा की सेहत खराब हो जाएगी junk food खाने से से सेहत खराब होती है ये एक general statement है और हमने इसको apply किया particular ये specific instance यानि के आईशा पे फिर हम इससे statement को किसी और instance यानि कि किसी और person पे apply करते हैं जैसे एहमद जंपूड खाता है तो एहमद की सेहत खराब हो जाएगी तो जो हमारे पस general rule है उसको हम particular चीज़ों पे लगाते हैं तो वो होती है deductive reasoning deductive नाम से ही clear है कि deduct होता है drive करना या निकालना तो general चीज़ हमें already पता होती है बस उसे हम different instances पे लगाके उसे apply करके उसका पेस करते हैं इंडेक्टिव रिजनिंग पेस करते हैं इंडेक्टिव रिजनिंग पे इंडेक्टिव रिजनिंग में जो फॉर्मूला रोल या स्टेट्मिन जर्रलाइज की जाती है deductive reasoning उसको प्रूव करती है specific instances पे apply करके इसलिए deductive reasoning से जो conclusion draw किया जाता है वो 100% true होता है इसमें किसी किसम का कोई doubt नहीं होता कुछ और example से deductive reasoning को हम समझते हैं for example एक हमारे पास example है all mammals have backbone सब mammals की backbone होती है यह एक general statement है इसके बाद statement को हम apply करते है specific instances पे जैसे humans पे हम apply करते है humans are mammal इनसान भी mammals है यहां पे human जो है यह एक specific instance के तोर पर use किया है जिस पे हम general statement को apply कर रहे हैं again देखे general statement को all mammals have backbone फिर इसको apply किया हमने humans पे humans are mammal इनसान भी mammals हैं तो इससे conclusion draw करते हैं कि इनसान की भी backbone होती है humans have backbone जब सब mammals की backbone होती है तो इनसान भी mammals है इनकी भी backbone होती है एक और example लेते हैं अब हमारे पस general statement है all plants perform photosynthesis तमाम plants photosynthesis करते हैं फिर इस statement को हम apply करते हैं किसी specific plant के उपर और example हम apply करते हैं इसको cactus के उपर cactus a cactus is a plant, cactus भी एक तरह का plant है जब सब plants photosynthesis करते हैं तो cactus भी एक plant है definitely वो भी photosynthesis करेगा तो conclusion हमने draw किया cactus performs photosynthesis general statement हमारे पस थी all plants perform photosynthesis इस statement को हमने apply किया cactus पे a cactus is a plant, conclusion हमने draw किया cactus performs photosynthesis यह थी deductive reasoning जिसमें हम rule या formula या statement को prove करते हैं inductive reasoning में हम general to specific move करते हैं और deductive reasoning में general to specific move करते हैं यह इनमे main difference है इ醝 प्रहा और रठल स्च़र Самोर करता एद है ट्टर स्थम्सवां श्राइब करते प्रेंस स्थम्सवाह प्स्ड़्या गएण है यह रहन आ रहा खगा झाल रहा रहा चु सबक्पादाश, चु भाहा में कहते हैं झाल झाल